तो जैसे कि फ्रेंड आपको पता ही होगा कि अगर हमारा कोई LED bulb खराब हो जाता है तो उसे repair करने के लिए हमें सोल्डरिंग आयरन और मल्टीमीटर की ज़रूरत पड़ती है। लेकिन अधिकतर लोगों के पास सोल्डरिंग आयरन और मल्टीमीटर घर पे नहीं होता, जिसके कारण से वो अपने LED bulb को repair नहीं कर पाते। लेकिन आज की वीडियो के अंदर मैं एक आपको ऐसा तरीका बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप बिना मल्टीमीटर, बिना सोल्डरिंग आयरन के भी अपने LED bulb को घर पे बड़े आराम से repair कर पाओगे। तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और पूरा देखना, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो जैसे कि फ्रेंड मेरे पास इस टाइम पे मिडास कंपनी का ये सात वाट का LED bulb है और ये काम नहीं कर रहा है। यहाँ पे देखिए मैं आपको दिखाना भी चाहूंगा, जब इसको हम होल्डर के अंदर लगाते हैं तो यहाँ पे देखिए इस बल्ब के अंदर हल्की हल्की हमारे बिल्कुल लाइट जलती है। ये देखिए हल्की हल्की लाइट आपको दिखाई दे रही होगी। तो इस टाइप की प्रॉब्लम है, यानी ये बल्ब हमारा यहाँ पे बिजली पे काम नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले देखिए जब भी आपका कोई LED bulb खराब हो जाए तो आपको क्या करना है, सबसे पहले ये जो ऊपर का पार्ट होता है इसको डिफ्यूजर बोला जाता है, इसे आपको खोलना है। इस डिफ्यूजर को खोलने के लिए देखिए फ्रेंड यहाँ पे मेरे पास ये ओपनर है, आप कोई भी पतला पेचकस वगैरह भी ले सकते हो। तो सिंपली हमें क्या करना है, इस ओपनर को देखिए ये जो साइड से यहाँ से हमारा चिपका हुआ है ना डिफ्यूजर, यहाँ पे इस तरीके से हम अपने ओपनर को हल्का सा प्रेस करेंगे अंदर की तरफ। ये देखिए इस तरीके से हमें प्रेस करना है और ये देखिए जैसे मैंने प्रेस करा तो ये जो डिफ्यूजर है हमारा अलग हो गया। तो बिल्कुल आसान है इसको खोलना। और किसी किसी कंपनी में ये होता है फ्रेंड, ये अच्छे तरीके से चिपका रहता है तो थोड़ा सा आपको जोर ज्यादा लगाना पड़ेगा, तो आप देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पे हमने डिफ्यूजर को खोल लिया। तो इस तरीके से देखिए मेरे LED bulb के अंदर क्या है, यहाँ पे हमारा ये एमसीपीसीबी पैनल लगा हुआ है। और इस एमसीपीसी पैनल के अंदर देखिए सबसे पहले जब भी आपका कोई भी LED bulb खराब हो तो सबसे पहले मैंने आपको कई वीडियो के अंदर बता रखा है कि सबसे पहले आपको क्या देखना है, ये जो हमारा एमसीपीसी पैनल के अंदर एसएमडी लगी है इसको ध्यान से देखना है कि क्या इसके अंदर कोई एसएमडी हमारी काली तो नहीं पड़ गई है, कोई एसएमडी हमारी जल तो नहीं गई है। तो ये सारी चीजें आपको आंखों से बिल्कुल अच्छे तरीके से ट्रेस करनी है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखा रहा हूँ। तो इस तरीके से फ्रेंड देखने में भी मुझे कुछ खास नजर नहीं आ रहा, सारी एसएमडी फ्रेश दिखाई दे रही है। यहाँ पे इस एसएमडी के अंदर थोड़ा सा हल्का सा धब्बा दिखाई दे रहा है, बाकी लगभग फ्रेश दिखाई दे रही है। तो इस तरीके से अगर आपको ऐसे जली हुई एसएमडी दिखाई दे जाए तो आप क्या कर सकते हो, वहां पे उस एसएमडी को तोड़ के निकाल सकते हो। लेकिन मेरे केस में क्या है, मुझे लगभग ठीक ही दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे जब आपको ऐसे समझना है कि कोई एसएमडी खराब है या सही है, तो आपको क्या करना है, इस तरीके से होल्डर के अंदर अपने बल्ब को लगाना है। ये देखिए यहाँ पे मैंने होल्डर के अंदर बल्ब को लगाया और आप देख सकते हो यहाँ पे हल्की हल्की सारी एसएमडी जल रही है, लेकिन ये फुल लाइट के अंदर काम नहीं कर रही है। तो यहाँ पे अब हमें क्या चेक करना है कि देखिए इसके अंदर क्या होता है कि जितनी भी एसएमडी हमारी लगी होती है सारी की सारी सीरीज में लगी होती है। जब सीरीज में कोई एलईडी लगी होती है तो उसके अंदर क्या है कि अगर उसके बीच की एक भी एसएमडी खराब हो जाती है तो सारी लाइट हमारी बंद हो जाती है। तो इसी वजह से इसके अंदर ज़्यादातर प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ पे अब हमें चेक करना है कि भाई कौन सी एसएमडी खराब है, कौन सी सही है, क्योंकि इस तरीके से देखने पे हमें कुछ नजर नहीं आ रहा। अगर आपको साफ साफ नजर आ जाए तो अच्छी बात है। तो यहाँ पे देखिए इसे अब हम चेक करेंगे। तो चेक करने के लिए देखिए फ्रेंड, या तो आपके पास इस टाइप की चिमटी हो कवर वाली, ठीक है, ये अगर आपके पास चिमटी नहीं है तो आपको ये वाली चिमटी बिल्कुल भी यूज नहीं करनी जो खुली वाली चिमटी होती है, क्योंकि अगर आप इससे चेक करोगे तो यहाँ पे आपको करंट लग जाएगा। तो अगर आपके पास चिमटी है ही नहीं तो आप क्या करोगे, यहाँ पे देखिए बिल्कुल सिंपल सा तरीका ये है, आपको इस टाइप की वायरिंग वाली वायर ले लेनी है और इस तरीके से आगे से छील लेना है। तो कुछ इस तरीके से ये हमारी चिमटी बन गई है। अब इससे हम चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हम एक एक एसएमडी को चेक करेंगे, क्योंकि हमें नहीं पता भी कौन सी एसएमडी खराब है कौन सी सही है। तो इस तरीके से देखिए एसएमडी की ये देखिए एक पॉइंट हमारा इस साइड में है, एक पॉइंट हमारा इस साइड में है। तो इस तरीके से हम चेक करते जाएंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हम चेक करेंगे तो यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ा। ये देखिए इस तरीके से लगाया तो एसएमडी हमारी बंद होगी, तो यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ा। इसी तरीके से हम इसके अंदर लगाएंगे, देखते हैं तो यहाँ पे भी कोई भी फर्क नहीं पड़ा। उसके बाद देखते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे भी हमारी एसएमडी ओके है, कोई भी फर्क नहीं पड़ा हमारा। तो इसको भी हम चेक करेंगे तो यहाँ पे भी देखिए हमारी एसएमडी बिल्कुल ओके है। और उसके बाद इस एसएमडी को देखेंगे तो ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे क्या है कि जैसे मैंने इस एसएमडी को शॉर्ट करा, यहाँ पे देखिए इस एसएमडी को शॉर्ट करा तो यहाँ पे हमारी सारी एलईडी बाकी की काम कर रही है। तो इससे हमें क्या पता चला फ्रेंड कि यहाँ पे देखिए इसको मैं यहाँ से होल्डर से निकाल देता हूँ। इससे हमें ये पता चला कि ये वाली जो एसएमडी है ये हमारी ख़राब हो गई है, जबकि देखने में आपको बिल्कुल भी नज़र नहीं आएगा कि ये एसएमडी ख़राब है, क्योंकि इसके अंदर आपको कोई भी काला धब्बा वगैरह कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है, जबकि ये एसएमडी खराब हो चुकी है। तो इसी तरीके से फ्रेंड कई बार प्रॉब्लम होती है तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो, जबकि इस एसएमडी के अंदर हमें धब्बा दिखाई दे रहा है लेकिन खराब ये वाली एसएमडी है। तो हम क्या करेंगे देखिए, अब हमें क्या करना है, कोई भी आपको कटर या पेचकस की मदद से इस एसएमडी को देखिए इस तरीके से तोड़ के निकाल देना है। इस तरीके से हम इसको तोड़ देंगे। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से आपको तोड़ना है। ये देखिए जब आप इसे तोड़ दोगे ना तो इसके अंदर क्या होगा फ्रेंड, आपको इसके अंदर दो पॉइंट मिलेंगे। ये देखिए यहाँ पे इसको पहले हम अच्छे से साफ कर लेते हैं, ये काम आपको जरूर कर लेना है। ये देखिए यहाँ पे इस तरीके से हमने तोड़ दिया, ठीक है। इसके ऊपर का देखिए जो हमारा प्लास्टिक जो भी था वो निकल गया है। तो यहाँ पे देखिए हमारे दो पॉइंट हैं, एक पॉइंट ये है और एक पॉइंट ये है। तो हमें क्या करना है फ्रेंड, जैसे कि हमारे पास सोल्डिंग आयरन तो है नहीं, तो बिना सोल्डिंग आयरन के हमें क्या करना है, इसको repair करना है। तो इसके लिए देखिए फ्रेंड हम क्या करेंगे, इस टाइप का एक शेविंग ब्लेड लेंगे। ये देखिए मेरे पास ये पुराना शेविंग ब्लेड है, इस ब्लेड की मदद से इस LED bulb को repair करेंगे। अब आप सोच रहे होंगे भाई ब्लेड का इस बल्ब के अंदर क्या काम है, तो मैं आपको सिंपल सा बता रहा हूँ। यहाँ पे देखिए आपको कटर की मदद से सबसे पहले ब्लेड को काट लेना है, लेकिन ये काम थोड़ा सा संभल के करना है, कहीं हाथ में ब्लेड ना लग जाए।
तो इस तरीके से देखिए मेरे पास कटर है, इसकी मदद से देखिए यहाँ पे हम ब्लेड को इस तरीके से काट लेंगे। देखिए फ्रेंड, यहाँ से मैंने इसको काट लिया है और काटने के बाद देखिए इतना सा टुकड़ा ब्लेड का मैंने निकाल लिया है। अब इस टुकड़े को देखिए हमें कहाँ पे लगाना है, इसको लगाना है, ये जो हमने एसएमडी निकाली है इसके ऊपर लगाना है। ये देखिए इस तरीके से हम इसको लगाएंगे। तो यहाँ पे देखिए हमें क्या करना है फ्रेंड, इसको इस तरीके से बराबर से लगाना है और बराबर से लगाने के बाद देखिए हमें इसके ऊपर टेप लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हम टेप लगाएंगे यहाँ पे इस तरीके से। ये डॉक्टर वाली टेप है फ्रेंड, जो कि डॉक्टर वगैरह पट्टी करते समय यूज करते हैं। तो बिल्कुल हल्की से हमें टेप यहाँ पे यूज करनी है इस तरीके से। ये देखिए यहाँ पे हमें टेप को इसके ऊपर लगाना है, ये बीचों बीच रख के इसके ऊपर हम टेप को लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से बराबर से हमें ये काम करना है। तो यहाँ पे आपके दिमाग में ये भी चल रहा होगा कि सर आपने तो बताया था कि एलईडी को इस तरीके से शॉर्ट करने पे हमारी जो एलईडी है ये दोबारा से ख़राब हो जाती है, दूसरी एसएमडी ख़राब हो जाती है। हाँ, ये बिल्कुल सही बात है, अगर हम इस तरीके से किसी एसएमडी को शॉर्ट करके चलाते हैं तो वो जल्दी से दोबारा ख़राब हो जाती है। लेकिन फ्रेंड मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये जो मैं तरीका आपको बता रहा हूँ, इस तरीके को आपको कब अपनाना है। जैसे कि अब ठंडा मौसम होने लग गया, अब सर्दी धीरे धीरे स्टार्ट हो रही है, तो उस कंडीशन में फ्रेंड अगर आपके किसी भी LED bulb की एक या दो एसएमडी खराब हो जाती है तो आप उसे शॉर्ट करके चला सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, अगर आप गर्मी के टाइम पे अपने बल्ब को इस तरीके से शॉर्ट करके चलाओगे तो उस टाइम पे आपकी जो दूसरी एसएमडी है या तीसरी एसएमडी है वो खराब हो जाएगी। लेकिन सर्दी में खराब नहीं होगी, क्योंकि सर्दी के अंदर क्या होता है कि ये बल्ब ज़्यादा हीट नहीं हो पाता, क्योंकि भाई बाहर ठंडा मौसम होता है, तो इसलिए ये एसएमडी हमारी जल्दी से ख़राब नहीं होती। तो इस तरीके से हमने कर लिया। अब यहाँ पे क्या है फ्रेंड, अगर हम इसी तरीके से इसको लगा के यूज करेंगे तो बल्ब तो काम करेगा, लेकिन जब ये बल्ब हमारा यूज होगा तो ये गर्म होगा, जिसकी वजह से टेप अपनी पकड़ छोड़ देगा। तो ये टेप अपनी पकड़ ना छोड़े तो इसके लिए देखिए यहाँ पे हमें इस टाइप की हीटसिंक पेस्ट यूज करनी है। ये गोंद भी काम करता है और गोंद का भी काम करता है। तो इस तरीके से देखिए हल्की सी हम यहाँ पे इसको लगा देंगे। ये देखिए इस तरीके से हमें लगाना है, हल्का सा लगाना है इस तरीके से। तो यहाँ पे देखिए मैंने हल्का सा इसको लगा दिया है और इसके साइड में अच्छे से लगा देना है। तो इससे क्या होगा फ्रेंड कि ये इसके ऊपर ना एक लेयर बना देगा। अब ये जो हीटसिंक पेस्ट होती है फ्रेंड, इसकी खासियत ये होती है, ये चाहे जितनी गर्म हो जाए ये अपनी पकड़ नहीं छोड़ेगा। तो इसको मैंने टेप के साइड में भी अच्छे से लगा दिया है, जिसकी वजह से जब ये सूख जाएगा, क्योंकि इसको सूखने में कम से कम 15-20 मिनट लगते हैं, ऐसा नहीं कि फेविक्विक की तरह डालते सूख जाएगा, तो थोड़ा टाइम लगता है। तो इसलिए पहले मैंने टेप लगे और टेप के बाद इसको लगाया है ताकि ये अपनी पकड़ बना ले। तो इस LED bulb को अब हम होल्डर के अंदर लगा के देखते हैं क्या ये LED bulb काम करेगा कि नहीं करेगा। सब कुछ मैं आपके सामने लाइव दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही मैंने इस बल्ब को होल्डर के अंदर लगाया तो आप देख सकते हो कि ये LED bulb हमारा बिल्कुल बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, इसमें कोई भी दिक्कत वाली बात नहीं है। तो इस तरीके से फ्रेंड आपने देखा कि यहाँ पे इस LED bulb को repair करने के लिए ना तो मैंने सोल्डरिंग आयरन का यूज़ करा, ना मल्टीमीटर का यूज़ करा। यहाँ पे यूज़ करा मैंने सिर्फ एक ये ब्लेड, जिसे आप किसी भी दुकान से खरीद सकते हो, नाई की दुकान पे तो आपको फ्री में मिल जाएगा। तो इस तरीके से फ्रेंड आपको अपने LED bulb को घर पे repair करना है। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।